लोगसभा चुनाव में अखले शादों ने जिस रंडीती के साथ बंपर जीत हासिल की जिस प्लानिंग के साथ पार्टी को पांच सीट से 37 सीट पर पहुँचाया अब उसी एनरजी के साथ वो सेंट्रल प्रॉलिटिक्स पर फोकस करने वाले हैं यानि अखले शादों अब उत्तर प्रदेश की राजनीती को छोड़कर केंद्रे राजनीती के लिए जाने वाले हैं मुझे खुशी है इस बात की कि जनता ने पीडिये पर और इंडिया गड़वन्दन पर फरोसा किया और उसका पड़ाम यह हुआ कि जो लोग कहते थे कि डबल इंजिन की सरकार है जमीन पर जो चीजने नहीं दिखाए दी उसकी नाराज़गी देखने को छुनाओं में मिली उनके किलाफ और उसी का पड़ाम यह है कि भाते जिनता पार्टी बहुत बुरी तरहारी दरसल अखिले शादो कभी केंडर तो कभी प्रदेश की राजुनीती में दाव आजमाते रहे लेकिन इतनी बड़ी सफलता उन्हें पहले कभी नहीं मिली अखिले शादो पाचवी बार सांसद बने है तीन बार कन्नौच से सांसद रह चुके हैं 2022 में करहल से चुनाव लड़कर जीता फिर आजमगर लोकसभा छोड़ दी थी एक बार फिर कन्नौच से सांसदी लड़ी अब अखिले शादो ने साफ कर दिया है वो करहल छोड कन्नौच की रास्ते दिल्ली की राजनीती में एक्टिव रही कि दरहें लोगे इपरी के कारकरता हूं से माचीद भी की दिल्ले का भी काम थिया और उन लोगों से मैंने कहा भी अब जब दो जगे से चनाओं में जी दिया हूं तो एक सीट छोटी पड़ेगी तो बहुत चल्दी में दिहां समा में अपना जो हमें सीट छोटी उसकी चन्थरी देगी अब लोग त्या कर लेंगे फैसला यही हो कि जिससे पार्टी को और बहुती मिले पार्टी का होग और पोट पड़ेगी ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है अखिलेश के दिल्ली जाने के फैसले के बाद अब करहल सीट पर कौन लड़ेगा और यूपी में नेता प्रतिपक्ष का पद कौन संभालेगा इस पर भी चर्चाए शुरू हो गई है सूत्रों के माने तो करहल सीट पर तेश प्रताव यादो चुनाव लड़ सकते हैं वहीं यूपी में नेता प्रतिपक्ष का पद शियुपाल यादो संभाल सकते हैं शियुपाल अब विधायक दल में सबसे वरिस्टतम सदस्य हैं राम अचल राजभर जो की अमबेट का नगर से विधायक हैं उनके रास्ते भी नेता प्रतिपक्ष के लिए खुले हुए हैं समाज आदी पार्टी के जो भी विधायक हैं उनमें वरिस्टतम सदस्य शियुपाल सिंग यादो ही हैं ऐसे में मुझे जहां तक उम्मीद है कि अकलेश यादो जी नेता प्रतिपक्ष की कुरसी अपने चाचा शियुपाल सिंग यादो को ही देंगे पीडे का फॉर्मूला लेकर चलने वाले अखिलेश यादो कोशिश करेंगे कि उत्तरप्रदेश की विधान सभा में नेता प्रतिपक्ष पीडे से ही बनाया जाए जिसमें सबसे पहला नाम शियुपाल यादो का है बाद में किसी और का और कुछ ऐसा ही मेसेज शिपाल य आधार पर आगर भारती जन्ता पार्टी उत्तरप्रदेश से इस्तिपा दे दें और इस्तिपा दे करके चुनाव कराए जाएं तो फिर उत्तरप्रदेश में अखिलेश यादो के अगवाई वाले समाजवारी पार्टी निश्चित उत्तरप्रदेश में इस पर्ष्ट ब जिदाइकों का, हमारे सांसुदों का, मनोबल तो बढ़ा है, बढ़ाई है, तो अबर ठीक है, बनानसवा में ठीक ही होगा। यानि अखिलेश यादों को पूरा यकीन है कि वो सेंट्रल पॉलिटिक्स में और बहतर कर सकते हैं। क्योंकि अगर इंडिया गठ मंधन में सहयोग्यों की भागेदारी को देखा जाए, तो कॉंग्रस के बाद सबसे ज़्यादा सीट लाने वाले पार्टी समाजवादी ही है। और पार्टी को इस मुकाम पर पहुचाने वाले अखिलेश यादों। विर्य रिपोर्ट न्यूज एटीन। जो ने सम्विधान को बचाने के लिए वोट किया है। तो चिनाव में पीडिये की जीत हुई है, ये कहा अखिलेश यादों ने और साथ ही ये भी कहा कि जनता के मुद्दों की जीत हुई है। न्यूज एटीन से बाचीत के दौरान अखिलेश यादों ने ये बाते कही। समाजमादी पार्टी के राश्टी एटश खिलेश शादों जी मेरे साथ मौजूद आये, उनसे बात कर लेते हैं। सर, ठीक एक हफते पहले जो रजल्ट आया था, आपने उत्तरपरदेश में नया इतिहास लिखा, नया पन्ना इतिहास में आपने जोड़ दिया, कैसे इतिहास बनाना संबहों काया सर। देखे, चुनाओ जन्ता ने रड़ा, और जन्ता ने ये महसूस किया, कि उसका समिधान, उसके हक, अधिकार, खत्रे में हैं। और मुझे खुशी है इस बात की, कि जन्ता ने पीडिये पर और इंडिया गड़बंदन पर भरुसा किया। और उसका परड़ाम ये हुआ, कि जो लोग कहते थे कि डबल इंजिन की सरकार है, जमीन पर जो चीज़ें नहीं दिखाए दी, उसकी नाराज़गी देखने को चुनाओ में मिली उनके किलाफ। और उसी का परड़ाम ये है, कि भाते जन्ता पार्टी बहुत बुरी तरहारी, जहां हम लोग खड़े हैं, फरका बाद बगल की कॉंस्टेंसी है, पर सासन ने और खास करके वहां के जिलादिकारी ने, जिलादिकारी पर क्या दबाब रहा होगा, जिलादिकारी ने क्या सम समाजादी पार्टी के पर्तियासी को उसने जहान बूश करके हराया ये बातें भूलने वाली नहीं हैं कि जो अधिकारी अपने पद पर रह करके जिसको सब भरोसा करते हैं कि I.S. हैं आप अधिकारी हैं निस्पक्ष करेंगे निस्पक्ष तरीके से फैसला देंगे लेकिन पदा नहीं क्या बात थी कि जिलादिकारी वहां के परसासन पे नजाने किस बात का दवाब था कि जहां समाज़ादी पारटी जीती उसको हरा दिया नकिवल फरकाबाद में अलीगर में भी यही घटना हुई है जहां पर लाठी शार्ज हुआ नजाने क्या क्या करा परसासन उसके बाद परड़ाम बदल दिया फूल पूर कॉंस्टेंसी बहुत कम बोटों से हारे बाजगाओं के लोग धरना प्रदसन करते रहे मांग करते रहे कोई सुनवाई नहीं हुई मुझे उम्मीद है कि जनता ये सब देख रही है आने वाले समय में इन सब को लाखो लाख बोटों से जन्ता चिताएगी ये बेहमानी भी करना चाहेंगे तो बेहमानी नहीं हो पाएगे सब्सक्राइगे चाहिए वो डेबल इंजन की सरकार रही हो टेबल इंजन की सरकार रही हो दिली वाले रहे हो लखनो वाले रहे हो जनता मन बना चुकी थी कि उन्हें सबक सिखाएंगे क्योंकि उन्होंने PDA के अधिकारों को चीना है उनके हग को चीना है आरेच्षण के साथ खिलवार हुई है जाती रणना नहीं की है महंगाई बढ़ाई है प्रोजगारी बढ़ाई है मुझे उम्मीद है कि अब उन्होंने सरकार जो तोड़ से या सही होग से बना ली है अग क्या हुआ है